नहीं माँ, ये नहीं हो सकता। अमित ने ऐसे कैसे सारे प्रोड्यूसर्स को कह दिया कि वो मेरे साथ अब कोई फिल्म नहीं करेगा। अम्मा, वो तो मुझसे मिला भी नहीं है, ना हमारी कोई बातचीत हुई है, और इस बात को एक हफ्ता होने आया है।
हे भगवान, मुझे जिस बात का डर था वही हुआ। अमित ने आखिरकार अपने परिवार को ही चुना। उसने अपने परिवार वालों का सुनकर तेरे साथ फिल्में ना करने का फैसला लिया है।
नहीं माँ, वो मुझे ऐसे नज़रअंदाज नहीं कर सकता। मैं उसकी बीवी हूँ, हमारी शादी हुई है।
रेखा, रेखा रुक जा बेटा, कहाँ जा रही है? रेखा। रेखा रोते रोते बाहर चली जाती है। भगवान जी, बस मेरी बेटी के जीवन में फिर से दुखों के काले बादल ना गरज पड़े। उसने बचपन से बहुत दुख झेला है, उसे और दुख मत दीजिए। रेखा अमित तक अलग-अलग जरियों से पहुंचने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन हर बार वो असफल रहती है।
अमित, तुम कहाँ चले गए हो? लौट आओ मेरे पास अमित, प्लीज अमित।
वही दूसरी तरफ अमित को भी रेखा की बहुत याद आती है, लेकिन वो एक पति, पिता और बेटे होने की जिम्मेदारियों में बनकर रह जाता है। खाना खा लो अमित, ठंडा हो रहा है। आज मैंने तुम्हारी पसंदीदा सब्जी बनाई है।
नहीं जया, मुझे एसिडिटी हो गई है, इसलिए मैं खाना नहीं खा पाऊंगा। Good night.
पर अमित, अमित बिना खाए ही अपने कमरे में चला जाता है और अब जया दिन रात अमित के इर्द गिर्द ही रहती है, जिस कारण वो चाहकर भी किसी तरह रेखा तक नहीं पहुंच पाता।
ये जया तो दिन के आठों पैर मुझ पर नजर रखी हुई है। बेचारी रेखा, ना जाने वो मेरे बारे में क्या सोच रही होगी। रो रो कर उसका बुरा हाल हो गया होगा।
दूर कहीं चांद निकला होगा, दूर कहीं समंदर ने सूरज को निगला होगा। रोज इस मौत का नजारा देखती हूँ मैं, रोज हजारों मौत फिर जीती हूँ मैं। ऐसे ही एक महीने तक चलता है और फिर जया की तबीयत खराब होने के कारण वो घर पर आराम करने लगती है, जिसके बाद अमित अब बाहर बिना चिंता के जाने लगता है।
अब ना तो जया किसी को मेरे साथ भेजेगी और ना ही कॉल करके मुझे परेशान करेगी, पर अब जाकर मैं रेखा से मिल पाऊंगा।
फौरन अमित रेखा के घर पहुंचता है और उसे अपने घर आए हुए देखकर रेखा तुरंत उसके गले पड़कर रोने लगती है।
तुम आ गए अमित, मुझे पूरा विश्वास था कि तुम जरूर आओगे, क्योंकि हमारा प्यार सच्चा है।
हाँ रेखा, रो मत और बस करो, ये लो, ये पानी पियो।
फिर अमित रेखा को सारी बातें बताता है कि आखिर वो उससे दूर क्यों रहा।
मुझे माफ कर दो रेखा, मैं तुमसे दूर रहा। तुम्हें लगा होगा कि मैं कितना बुरा आदमी हूँ, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है रेखा।
रहने दो अमित, कोई बात नहीं, और प्लीज तुम माफी मत मांगो। मैं समझ सकती हूँ कि तुम्हारी इन सब में कोई गलती नहीं है, लेकिन अब जब तुम मेरे पास वापस आ गए हो तो इससे बढ़कर मेरे लिए और क्या हो सकता है। पिछले एक महीने में हर दिन मौत के समान था मेरे लिए, लेकिन अब तुम्हारे आने से वो सारा दर्द एक पल में ही गायब हो चुका है।
देखो रेखा, मैं तुम्हें यहाँ पर एक जरूरी बात बताने आया हूँ।
जरूरी बात? कहो ना अमित।
अब से मैं तुमसे ज्यादातर दूर ही रहूंगा, क्योंकि काम, बच्चे और परिवार इन सबको संभालते संभालते मैं तुम्हें ठीक से वक्त नहीं दे पाऊंगा और उससे तुम्हें बहुत दुख होगा, इसलिए मैं तुम्हें पहले ही बता दे रहा हूँ।
दूर रहोगे का क्या मतलब है? हम कोई दोस्त नहीं है अमित, मियाँ बीवी है, तो तुम ऐसे कैसे कह सकते हो?
देखो रेखा, मैं तुमसे ये नहीं कह रहा कि मैं तुम्हें छोड़कर जा रहा हूँ। हम तो बस कम मिला करेंगे और कुछ नहीं।
पर अमित,
अब मुझे निकलना होगा रेखा, स्टूडियो में मीटिंग के बाद घर पर जल्दी पहुंचना है। तुम अपना ख्याल रखना और कुछ भी लगे तो मेरे दोस्त को या ड्राइवर को बोल देना, लेकिन उनके अलावा किसी तक पहुंचने की कोई कोशिश मत करना, वरना बहुत मुसीबत हो जाएगी। बाय।
अमित, एक मिनट अमित, मेरी बात तो सुनते जाओ। अमित जल्दबाजी में वहां से चला जाता है और गाड़ी में जाते वक्त वो अपने आप से कहता है,
मुझे माफ कर दो रेखा, तुमसे दूर रहना तो मुझे भी गवारा नहीं है, लेकिन मैं भी मजबूर हूँ।
अब अमित से दूर रहने के कारण रेखा बहुत उदास रहने लगती है, जिस कारण उसकी तबीयत खराब होने लगती है। ऐसे ही समय बीतता जाता है और अमित और रेखा के बीच काफी दूरियां बढ़ जाती है। फिर जनवरी 1980 में जब रेखा ऋषि कपूर और नीतू सिंह की शादी में गई होती है, तभी उसकी मांग में सिंदूर देखकर सभी लोग हैरान रह जाते हैं।
अरे वो देखो, रेखा की मांग में सिंदूर, कहीं इसने शादी तो नहीं कर ली?
अरे मुझे तो ये लगता है कि इसने अमिताभ बच्चन के साथ चुपके से शादी कर ली है।
आखिर इन दोनों का प्यार किसी से छुपा है क्या?
अमित के परिवार वाले भी रेखा को वहां पर देखकर बहुत ज्यादा चौंक जाते हैं। फिर घर जाने के बाद खबरें आने लगती है कि रेखा की मांग में अमित के नाम का सिंदूर है और उन दोनों ने चुपके से शादी कर ली है। अमित, रेखा की मांग में तुम्हारी नाम का सिंदूर है? क्या तुम दोनों ने सच में चुपके से शादी की है?
क्या ये कैसी बकवास भरी बातें कर रही हो तुम जया? जो मन में आए बकती जा रही हो। आप लोगों ने कहा कि उसके साथ फिल्में मत करो, तो मैंने आपकी बात मान ली, और अब जब फिर से उसकी कोई नई खबर आई है तो आ गए मुझ पर बरसने।
झूठ मत बोल अमित, उसके करीबी लोगों से और रिपोर्टर के द्वारा ये बात सामने आई है।
अमित, सच को स्वीकार क्यों नहीं कर लेते तुम? लेकिन बाबूजी, जब ये सब सच है ही नहीं तो मैं भला इसे स्वीकार क्यों करूं? बताइए आप। अरे अगर उसने अपनी मांग में सिंदूर लगाया है तो उसकी शादी किसी और के साथ हुई होगी ना। आज आके सब मुझे और उसे लेकर झूठी बातें बनाते रहते हैं।
रेखा ने मीडिया में ये बयान दिया है कि वो सिंदूर इसीलिए लगाती है क्योंकि उसके गांव में कुंवारी लड़कियां भी सिंदूर लगा सकती हैं। मुझे तो सच कुछ समझ ही नहीं आ रहा कि आखिर सच क्या है और झूठ क्या है। और मुझे तो ऐसा महसूस हो रहा है कि मैं तो इन सब में फंसती जा रही हूँ।
नहीं जया, अब तुम चाहे मानो या ना मानो, लेकिन यही सच्चाई है कि मैं बस तुमसे ही प्यार करता हूँ और मैं तुम्हें बाबूजी और माँ के सामने वचन देता हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए, मैं मरते दम तक तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ूंगा और हम दोनों कभी अलग नहीं होंगे।
अमित, मैं तो हमेशा ही तुम्हारी आंखों में अच्छाई और प्यार देखती हूँ, लेकिन पिछले कुछ सालों में ना जाने क्यों मेरे मन को ये सारी बातें सच लगने लगी है। लेकिन अब तुम्हारे इस वचन को सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि तुम बाबूजी के बेटे हो और अपने वचन से कभी नहीं मुकरोगे। शुक्रिया अमित।
इस तरह अमित वचन देकर जया को शांत कर देता है, लेकिन जया के दिमाग से अभी भी रेखा गई नहीं थी। कोई चाहे कितना भी कह ले, लेकिन पिछले कुछ सालों में हुए किस्सों के बाद ये साफ समझ आता है कि अमित और रेखा दोनों के बीच में प्यार हुआ, पर अब अमित माजी और बाबूजी के दबाव में आकर और एक पिता होने के नाते अपने और रेखा के रिश्ते को भूल रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। लेकिन अब अब मुझे ये बात रेखा को भी ठीक से बतानी होगी, तब जाकर ही वो भी चुप हो जाएगी और वो दोनों हमेशा हमेशा के लिए अलग हो जाएंगे। फिर एक रोज जब अमित बाबूजी और तेजी के साथ गांव गया होता है, तभी जया रेखा को अपने घर पर डिनर के लिए बुलाती है और उसका इनविटेशन लेटर देखकर रेखा के होश उड़ जाते हैं। हाँ अम्मा, जया ने मुझे आज डिनर पर बुलाया है। लेकिन क्यों बेटा? अमित ने तो तुझे एक तरह से छोड़ ही दिया है। वो बस महीने में एक बार तुझसे बात करता है, फिर अब जया तुझे डिनर पर क्यों बुला रही है? पता नहीं अम्मा, लेकिन वो मुझ पर चिल्लाई तो। अम्मा, मुझे बहुत डर लग रहा है, क्या करूं मैं? देख बेटा, तूने प्यार किया है तो डर क्यों रही है? तू अपनी तरफ से कभी गलत नहीं थी। तूने अमित के साथ रिश्ता बनाया है, लेकिन इस रिश्ते से तूने जानबूझकर कभी किसी को तकलीफ नहीं दी है, तो तू घबरा क्यों रही है? जा बेटा, मिल ले जया से। पर अम्मा। देख बेटा, तू बुरा क्यों सोच रही है? अरे ऐसा भी तो हो सकता है ना कि वो तुझसे प्यार से बात करे। आखिरकार तुम दोनों एक समय पर अच्छी सहेलियां थी। बहुत हिम्मत जुटाकर रेखा उस रात जया के पास जाती है। जया भी रेखा के साथ डिनर करती है और बहुत अच्छे से बात करती है। तुम्हारा घर तो बहुत ही सुंदर है जया, ये कलर भी कितने सुंदर लग रहे हैं। शुक्रिया रेखा। वैसे खाना अच्छा तो बना है ना, क्योंकि आज का खाना मैंने बनाया है। क्या बात है जया, सच में खाना बहुत ही अच्छा बना है। लेकिन घर में इतने नौकर चाकर होने के बाद भी तुमने इतनी मेहनत क्यों ली? अब खास लोगों के लिए इतना तो कर ही सकते हैं ना। और वैसे भी सभी गांव गए हैं तो इसीलिए मैं अकेली ही हूँ। फिर सोचा कि चलो रेखा और मेरे लिए कुछ खास बनाती हूँ। That's so sweet of you Jaya, thank you so much. सभी गांव गए हैं, इसका मतलब अमित भी गांव गया होगा। जया और रेखा के बीच ढेरों विषयों पर बातचीत होती है, सिवाय अमित के। फिर रेखा को घर के बाहर गेट तक छोड़ते समय, चलो रेखा, बहुत जल्द मिलते हैं। हाँ जया। वैसे रेखा, एक बात कहनी थी। हाँ कहो ना जया। मैं अमित को कभी नहीं छोड़ूंगी और ना ही वो मुझे छोड़ेंगे, क्योंकि उसने मुझे और अपने परिवार को ये वचन दिया है। जया की ये बातें सुनकर रेखा एकदम हैरान रह जाती है। वो अब पूरी तरह से टूट जाती है और उसकी रातें बस रोने बिलखने में ही गुजरने लगती है। क्यों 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 क्यों? अगर मेरी किस्मत में फिर यही दर्द लिखा था तो क्यों मिलवाया मुझे अपने अमित जी से?
रेखा की ये हालत देखकर पुष्पावली की चिंता पहले से और ज्यादा बढ़ जाती है। रेखा, अभी तो बाहर आ जा बेटा, तीन दिन से तू अपने कमरे में ही बैठी है, आखिर कब तक ही रोती रहेगी?
जब तक अमित नहीं आ जाता। अम्मा, मुझे अमित चाहिए, मुझे उससे मिलना है अम्मा, कुछ तो करो ना प्लीज अम्मा। मैं सांस भी लेती हूँ तो घुटन महसूस होती है, सब खत्म हो रहा है अम्मा, उससे पहले बचा लो हमारे रिश्ते को। अमित ने जया को वचन दिया है और वह समय के साथ मुझसे दूर होता जा रहा है, लेकिन मैं उसके बिना क्या करूंगी अम्मा।
बस मेरी बच्ची बस। लेकिन इतना सब होने के बाद भी रेखा ने अमित से प्यार करना नहीं छोड़ा। फिर अचानक से 1980 में यश चोपड़ा नाम के एक मशहूर डायरेक्टर ने रेखा से मुलाकात की और एक बहुत बड़ा फैसला सुनाया।
क्या?
हाँ रेखा, मैं यही चाहता हूँ कि मेरी आने वाली फिल्म सिलसिला के लिए तुम, अमित और जया एक साथ काम करो, क्योंकि ये कहानी तुम तीनों की ही जिंदगी पर होगी।
ये आप क्या कह रहे हैं यश साहब, ये नामुमकिन है।
इतना कहकर रेखा वहां से चली जाती है और जया भी सिलसिला के लिए साफ इनकार कर देती है। लेकिन अमित के दिमाग में कुछ और ही था। इस फिल्म को बनना ही चाहिए और इसमें हम तीनों का ही होना बहुत जरूरी है। इससे दर्शकों के मन में रेखा और मेरे अफेयर के बारे में जो भी बात है वो बात निकल जाएगी, क्योंकि अगर हमने इनकार कर दिया तो लोग तो यही समझेंगे कि इन्होंने जानबूझकर इनकार किया है।
इसीलिए अब अमित खास तौर पर रेखा और जया को समझाता है और इस फिल्म को करने के लिए उन्हें मना लेता है। ठीक है अमित, मैं इस फिल्म को करने के लिए राजी हूँ, क्योंकि इस फिल्म के अंत में तुम अपने प्यार को छोड़कर मेरे पास यानी अपनी बीवी के पास ही आते हो और यही बात मुझे इस फिल्म की पसंद आई। सिलसिला की शूटिंग शुरू हो जाती है, लेकिन सेट पर हमेशा गर्मा-गर्मी ही रहती है। जैसे तैसे फिल्म बन भी जाती है, लेकिन इतनी सुर्खियां बटोरने के बाद भी ये फिल्म फ्लॉप हो जाती है। ये फिल्म रेखा और अमित के साथ में आखिरी फिल्म थी। फिर एक दिन, रेखा तेरे लिए ये खत और गुलाब के फूल आए हैं, अमित ने भेजा है इसे।
क्या अमित ने मेरे लिए खत और फूल भेजे हैं? रेखा माफ करना, लेकिन ये मेरा तुम्हें आखिरी खत है। आज के बाद हम कभी नहीं मिलेंगे, क्योंकि हमारी भलाई के लिए हमारा अलग होना ही सही होगा। क्या?
वो खत पढ़कर रेखा एकदम चौंक जाती है।
अब आगे क्या होगा जानने के लिए हमारा अगला भाग देखना ना भूलें। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
जतिन बेटा, ये तूने क्या कर दिया? अरे इस काली लड़की के साथ शादी क्यों की तूने? आस पड़ोस वालों ने सभी ने देखा होगा तुझे, पूरी इज्जत मिट्टी में मिला दी तूने।
ऐसा कुछ भी नहीं है माँ, मैंने जो कुछ भी किया है बिल्कुल सही किया है।
अरे क्या सही किया है? ये काली लड़की सिर्फ अच्छा खाना बनाती है इसीलिए तूने इससे शादी कर ली। अरे इससे बेहतर तो हम इस आद्या को ही घर से बाहर निकाल देते, जरा तो हमारी इज्जत के बारे में सोच लेता।
देखिए माँ, मैंने प्रेरणा से शादी केवल इसीलिए नहीं की है क्योंकि वो अच्छा खाना बनाती है, बल्कि इसीलिए की है क्योंकि वो इस दुनिया में अकेली है, उसका मेरे सिवा और कोई भी नहीं है। और ये लड़की आद्या से हर काम में सौ गुना बेहतर है।
चुप करो जतिन, तुमने मेरे साथ गलत किया है। अरे मेरे साथ शादीशुदा होते हुए भी तुम उसके साथ शादी कैसे कर सकते हो?
तुम्ही ने मुझे ये सब करने पे मजबूर किया है। अगर तुम अच्छा खाना बनाती, अच्छी बीवी और अच्छी बहू बनकर दिखाती तो मैं प्रेरणा के पास कभी नहीं जाता। तुम्हें मैंने और माँ ने अच्छा खाना बनाने के लिए मोहलत भी दी थी, लेकिन तुमने उस मोहलत का सही इस्तेमाल नहीं किया। तुमने खुद ही अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारी है आद्या।
वो सब मैं नहीं जानती, मैं इस शादी को नहीं अपनाऊंगी और ये लड़की इस घर में नहीं रह सकती। निकालो इसे बाहर।
अरे तुम होती कौन हो ये सब बोलने वाली? तुम्हारा अब मुझ पर कोई हक नहीं रहा और ना ही इस घर पर। अब इस घर की बहू और मेरी धर्मपत्नी सिर्फ प्रेरणा है। पहले मैंने इज्जत का ध्यान रखते हुए तुम्हें और तुम्हारे नखरों को सहा, लेकिन अब मुझे मेरी इज्जत की कुछ भी नहीं पड़ी। अब मैं सिर्फ अपने बारे में ही सोचूंगा, इसीलिए मैंने प्रेरणा से शादी की है और यही मेरी बीवी है। तो इसीलिए अब से तुम्हारे नखरे में नहीं सहने वाला।
क्या?
देखो आद्या, तुम्हें अगर इस घर में रहना है तो रहो, वरना दफा हो जाओ। मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अब हम दोनों के बीच में कुछ नहीं रहा। प्रेरणा, चलो हमारे कमरे में चलते हैं।
फिर जतिन प्रेरणा को लेकर कमरे में चला जाता है और ये सब देखकर आद्या के तो होश उड़ जाते हैं।
ये सब क्या हो गया माँ जी?
एक पल में ही मेरी दुनिया इधर की उधर हो गई। अगर तू वक्त रहते ही सुधर जाती ना तो आज ये नौबत ही नहीं आती। नालायक कहीं की, अब बैठ रोती हुई। जब आध्या जतिन के कमरे से गुजर रही होती है, तभी उसे कमरे में से जतिन और प्रेरणा की हंसी मजाक की आवाज सुनाई देती है। <laughs> इस फोटो में तो तुम एकदम जोकर लग रहे हो। क्या जोकर कैसे बोला? अब तो तुम गई। रुको, अरे <laughs> ये सब मेरे कारण ही हो रहा है। अगर मैं अपने पति को पहले ही खुश रख पाती तो आज वो कहीं नहीं जाता, लेकिन मैं ये सब होने नहीं दूंगी। ये मेरा घर है और मैं इस घर की बहू हूँ, जतिन की पहली बेबी हूँ, तो फिर मैं क्यों जाऊँ यहाँ से? अगर कोई यहाँ से जाएगा तो ये कल्लो जाएगी, मैं नहीं। फिर एक दिन जब मालिनी घर के बाहर निकलती है तभी, क्या रे मालिनी, तू तो बड़ी इज्जत वाली बनती फिरती थी, लेकिन तेरे बेटे ने क्या किया? उसने तो दूसरी शादी कर ली और वो भी एक काली लड़की के साथ। <laughs> अरे क्या हुआ मालिनी, तेरी बोलती क्यों बंद पड़ गई? पहले तो कितनी बड़ी बड़ी बातें करती थी तू, तो अब क्या हुआ तुझे? लेकिन एक बात बड़ी बुरी लगी मुझे, पहली बहू में गुण नहीं थे और अब दूसरी बहू में शक्ल ही नहीं है। कितनी बदसूरत है वो। <laughs> बेचारी मालिनी। मालिनी को अब बहुत गुस्सा आता है और वो सर झुकाकर वहां से निकल जाती है। और घर आने पर, ये लीजिए माँ जी, मैंने आपके लिए गर्मा गर्म मटर कचौरी और अदरक वाली चाय बनाई है। मुझे कुछ भी नहीं खाना है, इसे तू ही खा ले। और हाँ, मुझसे दूर ही रहे तू, मुझे तेरी ये बदसूरत शक्ल देखना बिल्कुल पसंद नहीं है। लेकिन माँ जी, मैंने कहा ना दूर रह, पहले ही मेरा दिमाग बहुत खराब हो चुका है, मेरे तो भाग ही फूटे हैं सच में। पहली बहू भी बेकार थी और दूसरी भी वही निकली। शायद मेरे नसीब में बहू का सुख है ही नहीं। फिर रात होने पर प्रेरणा ये सारी बातें जतिन को बता देती है। तुम फिक्र मत करो प्रेरणा, माँ ऐसी बिल्कुल नहीं है। जरूर बाहर वालों ने उन्हें भड़काया होगा, इसीलिए वह गुस्सा हुई होगी। उन्हें थोड़ा वक्त दो, क्योंकि मुझे पूरा विश्वास है कि एक ना एक दिन तुम उनका दिल जरूर जीत लोगी। हाँ जतिन, मुझे भी ये बात अच्छी तरह से पता है, लेकिन फिर भी थोड़ा बुरा तो लगता ही है ना।
अब तो मेरा काम भी मैंने वर्क फ्रॉम होम कर दिया है, तो दिन भर में जब काम से ब्रेक मिलता है तब मेरे पास कोई नहीं होता। माँ जी और आद्या तो अपने कमरों में मुंह फुलाकर बैठे होते हैं।
कोई बात नहीं प्रेरणा, मैं हूं ना तुम्हारे लिए। चलो आज हम दोनों साथ में आइसक्रीम खाने चलते हैं।
हम्म, ठीक है जतिन। फिर प्रेरणा और जतिन दोनों साथ में आइसक्रीम खाने जाते हैं, जिससे प्रेरणा को थोड़ा बहुत अच्छा लगता है और उन दोनों को साथ में देखकर आद्या को बहुत जलन होने लगती है।
उस काला टीका प्रेरणा को तो मैं छोड़ूंगी नहीं, उसने मेरा सब कुछ छीन लिया है।
अरे आद्या, ये सब तुझे पहले ही समझना चाहिए था, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। फिर एक दिन मालिनी को बहुत तेज भूख लगती है और वो रसोई में जाकर खाना ढूंढने लगती है।
ये छोले भटूरे तो उस प्रेरणा ने बनाए हैं, अब क्या करूं, बहुत तेज भूख लगी है मुझे, तो खा लेती हूँ, वैसे भी घर पर कोई नहीं है।
फिर मालिनी वो छोले भटूरे खा लेती है।
अरे वाह, ये छोले भटूरे तो कितने शानदार बने हैं, ऐसी टेस्ट तो मैंने आज तक अपनी जिंदगी में कभी नहीं खाई। इसका मतलब जतिन सच कहता था, प्रेरणा कमाल का खाना बनाती है।
अब ऐसे ही रोजाना जब जब प्रेरणा खाना बनाती है तब मालिनी के मुंह में पानी आता रहता है और वो अपने आप को रोक ही नहीं पाती।
अरे ओ प्रेरणा बहू, चल मेरे लिए भी खाना लगा दे।
क्या सच में माँ जी?
अरे हाँ हाँ, अब जल्दी से दे दे मुझे, ज्यादा नौटंकी मत कर।
हाँ माँ जी, अभी परोसती हूँ। फिर मालिनी बड़े ही चाव से प्रेरणा के हाथ का बना हुआ खाना खाती है।
मानना पड़ेगा, वैसे खाना तो एकदम बेहतरीन बना लेती है तू, बस सुंदरता के मामले में पीछे रह गई थोड़ी, पर गुणों की पक्की है तू।
धन्यवाद माँ जी। प्रेरणा की ये तारीफें सुनकर आद्या को बहुत गुस्सा आता है।
ये नहीं हो सकता, आज माँ जी ने इस कल्लो की तारीफ कर दी, कल को अगर इन दोनों के बीच में जम गई और माँ जी ने इसे सर आंखों पर बिठा दिया तो? नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मुझे कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा।
फिर अगले दिन,
माँ, मैं और प्रेरणा परसों हनीमून के लिए जा रहे हैं, हम एक हफ्ते बाद ही लौटेंगे। अच्छा ठीक है, लेकिन जा कहाँ रहे हो? एक बहुत ही सुंदर जगह है माँ, हम जिस रिसोर्ट में रुकेंगे वो झरने, पहाड़ और पेड़ पौधों से घिरा हुआ है। अच्छा ठीक है, अब तूने इज्जत की बर्बादी तो कर ही दी है, तो जो करना है कर बेटा, मैं क्या ही कहूँ तुझसे।
अरे माँ, ऐसा मत कहिए ना। हाँ मैं मानता हूँ कि मैंने इज्जत की बर्बादी की है, लेकिन एक बार आप मेरी तरफ से भी सोचिए ना। जो भी हुआ है वो बदलते हालातों के कारण ही हुआ है।
रहने दे बेटा, मेरा सर तो पहले से ही फटे जा रहा है, मुझे इस बारे में और कोई बात नहीं करनी।
लेकिन माँ। इतना कहकर मालिनी वहां से चली जाती है और उनकी ये सारी बातें आध्या सुन लेती है। अच्छा, तो ये दोनों हनीमून पर जा रहे हैं, मैं भी देखती हूँ कि ये दोनों मेरे होते हुए हनीमून पर कैसे जा सकते हैं। इनकी खुशियों पर अगर मैंने ग्रहण ना लगा दिया तो मेरा नाम भी आध्या नहीं। हनीमून के लिए निकलने से पहले प्रेरणा नाश्ता बनाने लगती है।
तभी जतीन उसे आवाज लगाता है और वो रसोई के बाहर चली जाती है और इसी मौके का फायदा उठाकर आध्या वहां पर आती है और वो खाने में पेट खराब होने वाली दवा मिला देती है। <laughs> अब आएगा मजा। तभी वहां पर प्रेरणा आती है। अरे आध्या, तुम यहाँ पर?
हे भगवान, कहीं इस कल्लो ने मुझे खाने में मिलावट करते हुए देखा तो नहीं होगा ना? नहीं नहीं, अगर ऐसा होता तो वो बोल देती मुझे।
हाँ तो मेरी भी रसोई है ये, अब रसोई में आने के लिए तुमसे इजाजत लेनी होगी क्या मुझे? अरे ऐसा मैंने कब कहा आध्या, और अगर तुम्हें कुछ चाहिए तो मैं तुम्हें दे देती हूँ ना, क्योंकि अब इस रसोई को मैंने अपने हिसाब से बदल दिया है, तो तुम्हें चीजें जल्दी नहीं मिलेगी, इसीलिए मैं बोल रही हूँ। अरे कुछ नहीं चाहिए मुझे, मैं बस यहाँ पर पानी पीने आई थी। फिर आध्या पानी पीकर वहां से चली जाती है। बड़ी अजीब लड़की है। खैर मुझे क्या, जल्दी से टिफिन पैक कर देती हूँ, निकलना भी तो है। फिर हनीमून पे जाने से पहले जतीन घर में नाश्ता कर लेता है, लेकिन रास्ते में अचानक से उसका पेट खराब हो जाता है और उन्हें फिर से घर लौट कर आना पड़ता है। हे भगवान, अरे ये क्या हो गया तुझे बेटा? अच्छा भला तो निकला था तू, लेकिन अब क्या हुआ तुझे? ये सब इस काली कलूटी के कारण ही हुआ है। अरे तुझे इतनी सी भी अकल नहीं है क्या? सफर के दौरान कोई इतना तला भुना हुआ खाना खाता है क्या?
हाँ प्रेरणा, तुमसे ये लापरवाही कैसे हो सकती है? अब देखो जतिन की हालत कितनी खराब हो चुकी है। लेकिन मैंने तो कोई तला भुना हुआ नाश्ता बनाया ही नहीं था, सब हल्का ही था ताकि पेट खराब ना हो। तो फिर उसके बाद भी ये सब कैसे हो सकता है? खैर जो हुआ सो हुआ, अब इस सब के बारे में बात ना ही करें तो ही बेहतर रहेगा। मुझे आराम करना है। इस हादसे के बाद में प्रेरणा अब काफी हैरान हो चुकी थी। फिर एक दिन जब मालिनी का व्रत होता है तभी,
अरे प्रेरणा बहू, मेरे लिए थोड़ी साबूदाना खिचड़ी बना दे, आज मेरा व्रत है।
ठीक है माँ जी, आज तो मैं माँ जी की खिचड़ी बिगाड़ूंगी और सारा इल्जाम जाएगा इस बेचारे कल्लो पर। <laughs> फिर आध्या रसोई में जाकर नमक के डब्बे में से सारा नमक निकाल देती है और वो उसमें पीसी हुई चीनी मिलाती है और प्रेरणा उस चीनी को नमक समझकर उसे साबूदाना खिचड़ी में मिलाती है, जिससे वो खिचड़ी एकदम मीठी बन जाती है।
अरे रे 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 रे, ये घटिया खिचड़ी खाकर मेरे तो मुंह का पूरा स्वाद ही बिगड़ गया। अरे मेरे व्रत का खाना था ये, इसे बिगाड़ते हुए तुझे शर्म नहीं आई क्या? निर्लज्ज कहीं की।
माफ कीजिए माँ जी, लेकिन मैंने तो नमक ही डाला था इस खिचड़ी में, तो फिर ये मीठी कैसे बन गई?
अरे शांत रहे अब, ज्यादा सफाई मत दे और इस सच्चाई को स्वीकार कर कि तूने एक बेस्वाद खिचड़ी बनाई है और तुझसे भी खाना बनाने में गलतियां हो सकती हैं। खुद को ज्यादा महान समझने की कोई जरूरत नहीं है।
फिर मालिनी से डांट खाने के बाद में जब प्रेरणा नमक का डब्बा चेक करती है तभी उसमें नमक ही होता है। अरे इसमें तो नमक ही है, फिर माँ जी की खिचड़ी मीठी कैसे बन गई? आखिर ऐसे कैसे हो सकता है? <laughs> मैंने सही समय रहते ही इस डब्बे में फिर से नमक मिला दिया था, क्योंकि मुझे अच्छे से पता था कि ये कल्लो फिर से आएगी यहाँ पर और इस डब्बे को जरूर चेक करेगी। प्रेरणा को यही बात खाई जाती है। फिर बाद में, क्या हुआ प्रेरणा, किस सोच में डूबी हुई हो तुम? अरे हो जाती है गलतियां, अब छोड़ो भी उस बात को। वैसी बात नहीं है जतिन, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि पिछले दिनों में जो कुछ भी हो रहा है वो सब आध्या ने ही किया है। मतलब अब मुझे याद आ रहा है उस दिन जब मैं हनीमून पे जाने से पहले नाश्ता बना रही थी, तभी मैं एक मिनट के लिए रसोई के बाहर गई थी और तभी वहां पर अचानक से आध्या आ गई थी, जबकि आध्या रसोई में ज्यादा आती ही नहीं। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि उसी ने तुम्हारे नाश्ते में पेट खराब होने की दवाई मिलाई है, क्योंकि मेरा जो नाश्ता था उसे खाने के बाद मुझे कुछ भी नहीं हुआ और ये सब उसने इसीलिए किया ताकि मैं तुम्हारी और माँ जी की नजरों में बुरी बन जाऊं। क्या? हाँ जतिन, और रही बात खिचड़ी में नमक की जगह चीनी मिलाने की, तो ये करामाती भी उसी की होगी। उसी ने ही नमक के डिब्बे में पीसी हुई चीनी रखी होगी ताकि मुझे माँ जी से डांट मिले। हाँ प्रेरणा, शायद तुम सही कह रही हो, क्योंकि वो ऐसा कर सकती है। फिर जतिन और प्रेरणा ये सारी बातें यामिनी और आध्या को बताते हैं और उनकी ये सारी बातें सुनकर आध्या पूरी तरह से डर जाती है। अब आगे क्या होगा जानने के लिए हमारा अगला भाग देखना ना भूलें। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
भगवान जी, इस अनजान जगह में मैं कहाँ पर जाऊंगी? सर जी और मैं जिस होटल में रुके थे, मुझे तो उसका नाम भी नहीं पता। अब मैं क्या करूं, कैसे ढूंढूं उस होटल को अब?
वो बहुत घबरा जाती है और वो अब यहाँ से वहाँ दर दर भटकने लगती है। वहीं विराज फ्लाइट में बैठकर शहर पहुंच जाता है और वो अपनी मीटिंग्स में बिजी हो जाता है।
ये सर जी बिना सच में, और एक सेल्फी तो मांगी थी मैंने उनसे, एक सेल्फी भी नहीं खींच सकते क्या वो मेरे साथ? हम्म, और अब मुझे इस अनजान जगह पर अकेला छोड़कर गए हैं। एक बार भी नहीं सोचा कि अकेली मैं यहाँ पर क्या करूंगी, कैसे निकल पाऊंगी यहाँ से मैं।
फिर कुहू उस होटल को ढूंढने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन वो होटल उसे नहीं मिल पाता। फिर विराज जब शाम को अपनी सारी मीटिंग्स खत्म कर लेता है, तभी उसे दादी का फोन आता है और वो दादी को बता देता है कि उसने गुस्से में कुहू को वहां पर शिमला में ही छोड़कर आया है।
क्या? ओए खोतिया, पागल हो गया है क्या? अरे ये क्या कर दिया तूने? उस बेचारी लड़की को तो अनजान जगह पर अकेला छोड़कर आया है। अरे तुझे पता है ना कि वो लड़की कितनी भोली है, उसे उस नई जगह के बारे में कुछ भी पता नहीं है और तूने इतनी बड़ी भूल कर दी। अरे ऐसा कैसा गुस्सा है तेरा?
लेकिन दादी, मैं तो वो।
अब तेरा मैं तो तू तो बंद कर दे और जा जल्दी से उसे ढूंढ कर ला।
और अगर तूने कुहू को यहाँ सही सलामत वापस नहीं लाया तो मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा, समझा कि नहीं?
इतना कहकर दादी कॉल कट कर देती है और विराज अब बहुत डर जाता है, क्योंकि दादी के कहने से उसे यह एहसास हो जाता है कि उसने कुहू को वहां अकेले छोड़कर बहुत बड़ी गलती कर दी है।
ये मैंने कुहू के साथ बहुत गलत किया है, गुस्से में आकर उसे वहां पर अकेला ही छोड़ दिया और यहाँ पर अपने काम में बिजी हो गया, लेकिन इस बात पर ध्यान ही नहीं दिया कि कुहू वहां पर अकेली कैसे रहेगी। नहीं, मुझे कैसे भी करके जल्दी से वहां पहुंचना होगा।
फिर विराज फौरन अपने प्राइवेट चॉपर में बैठकर वहां से शिमला के लिए रवाना हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ कुहू भी अपनी होटल की तलाश करने लगती है। शिव मंदिर, हमारे होटल के पास में शिव मंदिर है। अगर मैंने लोगों से उसका पता पूछा तो मुझे होटल का पता भी मिल जाएगा। हाँ, यही करती हूँ मैं अब। फिर कुहू अब लोगों से पूछकर शिव मंदिर तक पहुंच जाती है और फिर वो उसके जरिए होटल भी पहुंच जाती है और होटल के गेट के बाहर ठंड में ठिठुरते हुए खड़ी रहती है।
जय भोलेनाथ, शिवजी, आज आपके कारण मैं बच गई। अब मैं होटल के लोगों से पूछकर सर जी से बात कर लूंगी और सर जी मुझे लेने आ जाएंगे।
तभी वहां पर विराज आता है।
उसकी कोई जरूरत नहीं है कुहू, क्योंकि अब मैं यहाँ पर आ गया हूँ। सर जी आप आ गए।
कुहू विराज को देखकर बहुत खुश हो जाती है और झट से उसके गले लग जाती है।
कहाँ चले गए थे आप मुझे छोड़कर? पता है मैं कितना घबरा गई थी, और मुझे माफ कर दीजिए, आइंदा से मैं ऐसे नहीं करूंगी। हाँ हाँ, it's okay, अब दूर रहो, हम बाहर खड़े हैं। हाँ, पर आप, आप सुबह से गए थे और अब रात में यहाँ पर आ गए हो, ऐसे कैसे? आप सच में मुझे छोड़कर गए थे क्या? हाँ कुहू, अब तुमने मुझे गुस्सा ही इतना दिलाया था तो मैं भी क्या करता, लेकिन अब मैं वापस आ गया हूँ। दादी ने कहा था, इसीलिए मैं तुम्हें लेने आ गया, अब वापस चलो।
फिर कुहू और विराज फिर से शहर चले जाते हैं और घर पहुंचने के बाद दादी उन दोनों को भी समझाती है।
विराज पुत्र, कुहू पुत्र, तुम दोनों इतने नासमझ कैसे हो सकते हो? अरे अब तुम दोनों पति पत्नी हो और अगर तुम दोनों एक दूसरे का समझ कर नहीं लोगे तो कौन लेगा? और अगर विराज का फोटो खींचने का मन नहीं है तो तू उसे उसके हाल पर छोड़ दिया करना।
और तू नालायक, झगड़े लड़ाई में अगर तूने आइंदा से अपनी बीवी को अकेला छोड़ दिया तो मैं भूल जाऊंगी कि तू मेरा पोता है। इस बात को गांठ बांध ले।
ठीक है दादी, मैं आइंदा से ख्याल रखूंगा।
फिर एक दिन जब कुहू रसोई में काम कर रही होती है तभी विराज वहां पर पानी पीने आता है और तभी अचानक से उसका पैर फिसल जाता है और वो कुहू पर गिर जाता है। हाय राम, सर जी, सर जी उठ जाइए, मैं तो मर गई रे।
सॉरी कुहू, वो मेरा पैर फिसल गया था इसीलिए मैं तुम पर गिर गया।
चलो अच्छा है, इसी बहाने आपके मुंह से सारी तो सुनने को मिला, वरना उस दिन आपने जो गलती कर दी उसके बाद एक सारी भी नहीं सुनने मिला मुझे। लेकिन आज पता चला आप इतने भी कमबख्त और खड़ूस नहीं हो जितना कि मैं आपको समझती हूँ।
बस बस, ज्यादा मुंह चलाने की जरूरत नहीं है और ज्यादा फ्रैंक होने की कोशिश भी मत करो मेरे साथ।
फ्रैंक? ये तो किसी अंग्रेजी मिठाई का नाम लग रहा है।
ओफो, छोड़ो, और जो कर रही हो वही काम करो।
फिर विराज वहां से चला जाता है। फिर एक दिन जब कुहू को पता चलता है कि किशोर भैया विराज को टिफिन देना भूल गए हैं, तभी वो उसे टिफिन देने ऑफिस पहुंचती है। सर जी, क्या मैं अंदर आ सकती हूँ क्या?
अरे कुहू, तुम यहाँ पर?
जी हाँ, फर्क बस इतना है कि पहले मैं यहाँ आपकी कंपनी में काम मांगने आई थी और अब मैं यहाँ पर आपकी बीवी बनकर आई हूँ। ये लीजिए आपका टिफिन। वो किशोर भैया आपको टिफिन देना भूल गए थे ना, इसीलिए ये टिफिन आज आपको मैं ही देने आई।
ओ गॉड कुहू, एक टिफिन के लिए तुम यहाँ पर आई हो?
हाँ, क्यों, आपको ये टिफिन कुछ और लग रहा है क्या? कहीं आपकी आंखों में धूल मिट्टी तो नहीं जम गई ना?
तुम सच में पागल खाने से ही छूट कर आई हो। खैर, एक बात कान खोलकर सुन लो, ये शादी सिर्फ एक सौदे की शादी है, कॉन्ट्रैक्ट मैरिज। इसीलिए मेरी बीवी बनने की कोशिश मत करो। You get that?
ठीक है बाबा, ठीक है, जानती हूँ कि हमारी कॉन्ट्रैक्ट मैरिज है, लेकिन खाने के मामले में क्या बीवी और क्या नौकरानी। अरे आप दिन भर इतनी मेहनत करते हैं, किसी रोबोट की तरह बस इस लैपटॉप में टप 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 करते रहते हैं, और ऐसे में अगर आप खाना नहीं खाओगे तो आपकी सेहत पर बुरा असर होगा ना।
इसीलिए मैं एक खाना लेकर आ गई, और कुछ नहीं। अब लीजिए, रख कर जा रही हूँ, ये टिफिन पूरा खत्म करके ही वापस लाना। इतना कहकर कुहू वहां से चली जाती है। जाने अनजाने में ही सही, लेकिन उसके जाने के बाद विराज टिफिन को देखकर कहता है, कुहू चाहे जैसी भी हो, लेकिन वो मेरा और दादी का बहुत ख्याल रखती है। सच में दिल की बहुत सच्ची और अच्छी लड़की है ये। फिर एक रोज जब कुहू दो से तीन दिनों के लिए अपने मायके में माँ अनुप्रिया के पास रहने जाती है, तभी विराज बार बार उसे फोन करता है। क्या बात है सर जी, आज आपकी मीटिंग नहीं है क्या, जो बार बार मुझे आप फोन किए जा रहे हो? आपको मेरे बगैर रहा नहीं जा रहा क्या? अब क्या करूं, तुम्हारी चिक चिक की आदत जो हो गई है मुझे, इसीलिए मैंने फोन किया। <laughs> वैसे मजाक अच्छा कर लेते हो आप, है ना? हम्म, वैसे कैसी है तुम्हारी माँ की तबीयत और डॉक्टर ने क्या कहा? बस अभी दस पंद्रह दिनों में ऑपरेशन होने वाला है और डॉक्टर साहब ने कह दिया है कि ऑपरेशन सफल ही होगा और माँ बिल्कुल ठीक हो जाएगी। चलो अच्छा है, मैं भी यही चाहता हूँ कि तुम्हारी माँ जल्द से जल्द ठीक हो जाए। ये सब आपकी ही बदौलत है सर जी, अगर आप ना होते तो पता नहीं मैं अपनी माँ का इलाज करा पाती भी या नहीं। आपका सच में बहुत बहुत धन्यवाद। अरे बस बाबा बस, और कितनी बार धन्यवाद कहोगे? अच्छा आज मैं मीटिंग खत्म करके तुम्हारी माँ से मिलने आऊंगा, ठीक है ना? ठीक है सर जी, चलेगा, आ जाइए, माँ भी आपसे मिलना चाहती है। फिर ऑफिस खत्म होने के बाद विराज कुहू की माँ से मिलने जाता है और उनके साथ बहुत अच्छा समय भी बिताता है। और जब तक कुहू अपने मायके में रहती है तब तक ना तो विराज का और ना ही कुहू का एक दूसरे के बगैर मन लगता है। ये सब क्या हो रहा है मुझे? मैं तो कितनी जल्दी सो जाता था, लेकिन आज जब यहाँ पर कुहू नहीं है तो मुझे नींद ही नहीं आ रही। उसके साथ मेरा तो एक अलग ही लगाव जुड़ गया है। सर जी सो गए होंगे ना? सो ही गए होंगे। एक मैं ही पागल हूँ जो इतनी देर रात तक उनके बारे में सोच रही हूँ। जब से यहाँ पर आई हूँ हर वक्त बस उनकी ही याद आती है मुझे। पता नहीं मेरे अंदर ये सब क्या चल रहा है।
विराज और कुहू के दिल अब धीरे धीरे जुड़ने लगते हैं, लेकिन उन दोनों को इस बात की खबर भी नहीं थी कि उनके बीच का ये रिश्ता क्या कहलाता है। वही अब वो एम्प्लॉय जिसे विराज ने कंपनी में सबके सामने थप्पड़ मारा था, वो अब बदला लेने के लिए बेताब होता है। और ऐसे ही एक दिन,
हाँ दादी, मैंने ड्राइवर को बोल दिया है, वो आपको और कुहू को आपकी सहेली के घर तक छोड़ देगा और अभी कुछ ही देर में वो वहां पर गाड़ी लेकर पहुंच भी जाएगा।
विराज की ये बातें वो एम्प्लॉय ऑफिस के बाहर से सुन लेता है।
अच्छा तो ये बात है, इसका मतलब इसकी दादी और वो कुहू बाहर जा रहे हैं। अब देखना मैं क्या करता हूँ। अगर तू विराज बिरला है तो मैं भी रोहन शेखावत हूँ। मेरा नाम तो तेरे जितना बड़ा नहीं है, लेकिन बदला लेने में मैं बहुत माहिर हूँ और तूने तो मेरी सबके सामने बेइज्जती की है और अब मैं तेरी कमजोरी यानी तेरी दादी और तेरी दो कौड़ी की बीवी कुहू पर हमला करूंगा। तू बस अब देखते ही जा कि मैं तेरा क्या हाल करता हूँ।
फिर रोहन बिरला मेंशन पहुंचता है और वो फटाफट गाड़ी के ब्रेक्स फेल कर देता है।
अब आएगा मजा, जब वो बुढ़िया और वो नौकरानी इस गाड़ी में बैठेंगे। सहेली से मिलने जा रहे थे ना, लेकिन मैं तो उन्हें सीधे भगवान के पास ही पहुंचा दूंगा, क्योंकि मैंने इस गाड़ी के ब्रेक फेल कर दिए हैं। इन दोनों की मौत से विराज पूरी तरह टूट जाएगा और फिर होगी उसकी बर्बादी। <laughs>
फिर दादी और कुहू गाड़ी में बैठकर चली जाती है, लेकिन तभी अचानक से गाड़ी का ब्रेक ना लगने के कारण ड्राइवर बहुत घबरा जाता है।
अरे नहीं, ये क्या, कार का तो ब्रेक ही नहीं लग रहा, लगता है इसके ब्रेक फेल हो गए हैं।
हे भगवान, अब क्या होगा? अरे लखन, ये तो क्या बोल रहा है, ब्रेक फेल हो गए, अब क्या होगा? हे माता रानी, रक्षा करो। ड्राइवर लखन बहुत कोशिश करता है, लेकिन गाड़ी के ब्रेक ही नहीं लगते और कुछ दूर चलने के बाद उनकी गाड़ी एक बड़े से पेड़ से टकरा जाती है और उन तीनों का एक बहुत भयंकर एक्सीडेंट हो जाता है। उधर दूसरी तरफ विराज कुहू को फोन लगाने की बहुत कोशिश करता है, पर उसका फोन बंद आता है।
ये क्या, कुहू का फोन बंद कैसे आ रहा है? ऐसा तो कभी नहीं होता, फिर आज कैसे हो गया? मेरा दिल भी बहुत घबरा रहा है।
अब आगे क्या होगा? क्या कुहू और दादी की जान बच पाएगी? ये कहानी गुजरेगी कई अनदेखे और चौंका देने वाले मोड़ से। इसीलिए इस कहानी का अगला भाग भूल कर भी देखना ना भूलिए। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।